हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल लिमिटलेस बैशन 51 कैसे हैं फ्रेंड्स आप सब मैं ठीक हूं और आज से हशिता के स्कूल स्टार्ट हो गई है तो आज वो स्कूल गई है और अभी सम्थिंग साड़े ग्यारा बज रहे हैं तो मेरे घर के सारे काम हो चुकी है बस मुझे लंच बनाना है तो अभी मैंने एक्च्छल तो डीसाइड नहीं किया है कि में लंच मैं क्या बना रही हूं सोचाँगी और थोड़ी देर बात कि क्या बनाऊ पूजा हो गई है जाडू कोचा हो गया है नाना दोना सब कुछ हो चुका है तो तभी मैंने सोचा कि चलिए कुछ देर अपने फ्रेंड्स के साथ कुछ बात करी जाए तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज इसको एक लाइक कर दिया कि मैं भी दीरे दीरे करें जा रही हूं जब तक दिवाली आएगी उससे पहले कंप्लीट कर लोंगे इसके लिए हुआ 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 है यहां पर देखिए बैट पूरा क्लीन हो गया है अभी थोड़े समय पहले से ही मैं खुदी क्लीनिंग करती थी सारा मॉपिंग वगेरा लेकिन कुछ दिन पहले से मैंने अपने एक हाउस हैल्पर को लगा लिया है तो वह सुबे में ही आती है और बहुत अच्छी से एकदम बड़ी ऐसे जाड़ू कुचा करके चली जाती है मुझे हैल्प भी मिल जाती है और जैसे मुझे वीडियो का कुछ काम करना होता है तो स्पेर में मैं अपने लिए टाइम भी निकाल पाती है और एक यह देखिए बैट शीट मेरी वाली परपल कलर की यह बैट शीट बहु की ज्याता है तो लगबग आदे बैट के जितनी तो इसको अंदर फोल्ड किया हुआ है इसका कपड़ा क्वालिटी बहुत अच्छा है और कलर भी बहुत अच्छा है यह देखिए यह हरशिता की स्टड़ी टेबल पर रखा हुआ एक पैन स्टेंड है और यह देखिए उसे उसने कितना जादा भरके रख रखा है और यह कुछ क्यूट से यूनिक से पैन है जब हम गुमने गए थे तब वहां से शॉपिंग की थी उसने और एक यह शू वाला शापनर है यह देखिए इसका सिगर भी उतरने लग रहा है और ऐसे ऐसे बहुत सारी चीजें हरशिता को दिलाई थी उसको बहुत पसंद ऐसे चोट-चोटे से स्टेशनरी आइटम्स को कलेक्ट करना उनकी कलेक्शन बनाना और यह सब क्राफ्ट भी हरशिता ने ही बनाई है यह स्टेडी टेबल पर एक नोटिस बोर्ड है पीछे की तरफ लगावा ब्लू कलर में तो जो भी कुछ अच्छी चीज़ें वो बनाती है तो मैं उन्हें यहां लगा देती हूं जड़ें ख्या हुर्ण लगा करता है